तो आज आप देखी सकते हैं अपने सामने खड़िए और इसका डिस्पले में ही मेजर चेंजेस हैं बाकि इसका पूरी प्रोफाइल सेम तू सेम हैं बाकि यहां इंडिकेटर में आपको फर्क दिख रहा होगा में बात में बता दूंगा कायके हैं क्या चेंजेस हैं तो बने मेरे मेरी इस वीडियो पर पाकि चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं और ऐसी मोर डिटल रिव्यूस के लिए चैनल सो सब्स्क्राइब और बैल आइकोन जरू दबाए तो फ्रेंड आप देख सकते हैं मैं अभी इस समय खड़ा हूं बजाज शोरूम SMH बजाज पर यह 8RC का है तो आप देख सकते हैं यहां पर वर्किंग स्पेस भी बहुत अच्छा है तो अकर आप लोगों को कभी बजाज की कोई गाड़ी खरीद नहीं हो और आपका आसपास के हो तो आप यहां पर जरूरी एक बार वेंट करें पीछे इसके वर्किंग स्पेस भी बहु कोई अंतर है नहीं 817 का आप देख सकते हैं तो आपको देखने को मिलता है ट्यूबले से रेडियल तो नहीं ही है यूरो ग्रिप के टायर है जो कि स्लिप तो नहीं करते हैं MRF के तो यार अच्छे आतने हैं पर MRF के दिल तो ज्यादा बढ़िया था और पीछे के टार पर आप देख सकते हैं 119 के हैं 17 इंच अलोई पर इसमें नहीं है वाकि त्यूबले जरू मिल जाएगा इसके ब्रेक्स की बात कलने तो यार कैले पर पर कुछ कंपनी दी नहीं है तो बता नहीं सकता है वाकि हां इसको डिस्क साइज है वो 230 mm का है और पीछे आपको ड्रम ब्र देखनों को मिलते हैं यार मतलब दे देना था डिसक वेरियंट रही दे देते तो ज्यादा बड़िया था वेरियंट भी नहीं तो पता नहीं क्यों नहीं दिया बाकि यह बंट 30 mm का ड्रम रहेक है मुझे तो नहीं लगता को इतनी बड़िया प्रफॉर्मस देता हो गए कि चालब सबसे मेजर प्रॉब्लम है जो बना आपको इसमें बताने वाला हूँ यहाँ पे आप देख सकते हैं आपको जरूर कुछ ना कुछ मिसिंग हो रहा हो गा कर लोग को पता होगा जिने नहीं पता मं उसके लिए बता नहीं प्लेट इसमें यह आता पता नहीं क्यों इ आपको सेम बड़काद यहां पर देखने को मिलेगा कारवन पेटन डिजाइन में सेम टू सेम फुली प्लास्टिक सिंगल पर आप देख सकते हैं बंद में कुछ गाड़ी यही दिखती है हमें आपको एब चालू करके बदा देता हूं देख सकते हैं क्या DRL से हैं क्या headlight setup है DRL से इसका कहीं न कहीं आप देख सकते हैं लाइटनिंग शेम से एकसपा एकसपा एंस्पायर हैं sorry for my bad English बाकि यह इसका डिपर है और यह इसका अपर है थ्रो की बात तो मुझे करने की लगता नहीं कि जरूआ थे आप बजाची गाड़ी उस जानते हैं यह थ्रो बहुत अच्छा होता है बाकि इसमें हेलोजन इंडिकेटर मिलते हैं यहा कि बात करें तो आप देख सकते में माइनर से चेंज यह थोड़ा सा उठ गया है अपलिफ्त हो गया बागी डिजाइन तो सेमी है और यह आपको बजायत का बड़ी आसा लोगो देखने को मिल जाता है अब इसके बैक प्रोफाइल पर जाते हैं का इस तो आपको सेम वही का तो वही बैक प्रोफाइल आज भी देखने को मिलता है फुली एलेडी सेट अप के साथ बाकी हां इंडिकेटर नहीं है लेडी बाता चुका हूं बाकी देखने में तो खेर अच्छा लगता उसमें दून राउट और यहां पे आपको पार्किंग जो है नंबर प्लेट की लाइट वह भी हैलोजन देखने को मिलती है बाकी यह मटगाड जो पहले आता था वही है और आप बताई चुका है बाकी पीछे से इसका लुक कुछ ऐसा होता है गाईश इसका साइट प्रोफाइल की बात करें तो आप देख सकते हैं साइट से बिल्कुल सेम तू सेम यह अपना मज़दार वुल्फ वाला डिजाइन देख सकते हैं पीछे NS 125 का लोगो है पालसर जो हमेशा से मुझे बहुत पसंद ही लोगो मेरी गाईडी में भी है तो मुझे बहुत पसंद आता है और यहाँ पर आपको 125 का लोगो देखने मिलेगा यहाँ फुल इंजेस्टिन मुझे ऐसा लग रहा है यहाँ हलका से एक डिजाइन पैटन चलाने के लिए यहाँ पर बैली पेन दे दिया है पाकि इसकी कॉलिटी मुझे इतनी कोई खास न लगी यह बहुत पतला सा है मुझे आप देखो तो इसमें आप देख सकते कितना गया पर मुझे आप देख रह तो आपको 45-50 का मिलेगा और ओनर्शिप रिविव के साब से 49 तक का माईलज आपको यह गाड़ी आराम से देदेगे अगर आप 72-80 पर क्रूस करते हैं कहीं पर और राइडिंग रेंज की बात करें तो आपको 594 किलोमेटर की इसमें राइडिंग रेंज मिलती है और की बात करें तो इसका जो करवेट 144 केजी का है सीट हाइड जो है एट हंड़ेंड फाइम कि ए ग्रांड क्लियर इसके बात करने बहुत अच्छा है एक्च्वल में बहुत अच्छा है स्प्लेंडर से भी यादा अच्छा है 179 mm का ओवरल इसकी जो लेंथ है वो 2012 है विट जो यह एट हंड़ेंड टैंड एम एम कि है ओवरल है जो है 1078 mm कि है वील इसका थाटीन 53 mm का है अब आपको थोड़ा साइक इनफोर्मेटिव वीडियो के साफ से बता देता हूं उसमें जो आपकी मैंफेक्चरिरिंग वारुन्ती जो 5 साल की कमपनी क्लेम करती है या तो आ यहार आजकल तो फिर कॉमन है इसके बारे में आपको बार पर कहीं बताऊंगा और यहां पे आपको एक ड्राइवर के लिए पैट देखने को मिल जाता है कमफटनेस के लिए अब इसके हैंडल की प्रोफाइल की बात करें तो आपको इसमें हैंडल में कोई मेजर चेंजिस नहीं मिलते बस आपको यहां पे एक मोड का बटन मिल जाता है और यहीं पे इसका पड़े पर स्विच भी इसी में इंलुमिनेट कर दिया है पासिंग स्वि और उन लुक्त भार आप शोरूम आकर जरूर इस में को देखे क्यों कहीं न कहीं मुझे ऐसा फील हुआ कि वीडियो में थोड़ा सा चोटा फील होता है बाकि आप इसको लाइब देखने तो मीटर बहुत अच्छा है कहीं न कहीं एंटी जितता बड़ा है अब इसके में पेमाई यहां पर आपको न्यूटरल साइन के यहीं ही पर यह एवाप को इन्टार मिल जाएगा और यहीं पर नीजिया इसे आपको अपैंब्स कोनित breaking Bible सैंट्ग देता रहे हैं ऑर पिल्सवुच्ण करोंगे तो कि इंजन WITH YOUR और यह पोजिशन इंडिकेटर है यहां पर फ्यूल नैविगेशन है और यहां पर स्कार प्यम हिट का है और यहां पर स्पीड टॉप बगएरा बताएगा ओडो मीटर यहां बताएगा ट्रिप पे टुप भी बताएगा देख सकते हो आप बाकी एवरेज फ्यूल एकॉनमी अध्रिप बी और यह एंट्री वर्निंग देगा और एंट्री सेटिंग आप इसको मोड को दबा करेंगे तो आप इससे ब्लूटूथ कर सकते हैं इसके आप बजाच के द्वारा और यहां पर आपको आर्पिम लिमिट का जो है यहां पर आपको देखने को मिल जाता है दे लिखने में परफक्त है अच्छा भी लगता है और यूस्फुल भी है और यहां पर आपको यहां पर यहां पर यूस्बी का पॉर्ट मिल जाता है थोड़ा सा कौने में तो कहीं न कहीं आपको शाइद दिक्का दो बाकि दिया है यह इच्छा है पहले तो देते भी नहीं इसके सीट की बाइट करें तो आप सीट में देख सकते हैं विल्कुल सेम तू सेम सीट है वही पैटर्न साथ बस हां में जरू काऊंगा पुरानी वाली एनेस बंट्रेंटीफ से मुझे लग रहा है मुझे पता नहीं क्यों ऐसा लगा है मैंने जब दोनों को टच्च किया इस इतना कोई खास बेस नहीं लगा वकि हाँ यह है प्यारा है सुनने में अच्छा लगता वाकि अच्छा साउंड रेडर ज़रू प्रडूश करती है यह बात तो मैं बोलूँगा अब इसके कलर उप्शन की बात करें तो आप देख सकते हैं एक मेरे सामनी खड़ा है और ऐस इसे और जो भी कलर उप्शन आते हैं वह आप देख सकते हैं डिस्प्ले वे शो हो रहे होंगे तो यही कुछ कलर स्कीम है जो बजाज ने इस गाड़ी के लिए अब मैं आपको इसका एक बार ओवर व्यू देता हूं तो आप सकते हैं आप फ्रंट से कुछ प्यारा सा इसा यहीं पर से थोड़ा सा डिस्प्ले कारण आपको कहीं नगए उनिकनेस देखने को मिल जाएगी जहीं पर आपको पता लगेगा कि यह गाडी में पीछे से अनतर कहां से अब इसके प्राइस की बात करें तो एक लाग बीस हजार एक शोरूम इसके प्राइस है और और प्रा यहीं कुछ बात थी NS 125 के बारे में जो की 2024 का मॉडल है अगर आप मुझसे पूछें तो इसका ओवराल मैं रेट करूंगा 10 में से 9 वो भी सिर्फ इसके चेहरे और के लिए डिस्प्ले हाँ मैं अगर डिस्प्ले मुझे थोड़ा सा पसंद नहीं आया क्योंकि मैं कैने स्टोंडर डोनर हूं बाकी हाँ यह है अकर आप इन्फॉर्मेशन के इसाब से बात करें तो पुराना वाला मीटर जिससे एनलॉक सुई पसंद है वो वही प्रफेर करेगा बा आप लोगों को मेरे चैनल पर देखने को वीडियो में बागी इस वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं आप मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो कर सकते हैं मैं डिस्क्रिप्शन में आपको इसकी लिंक दे दूंगा बागी राइड हार राइट से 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 थेंक्स फो वाचि मेलते हैं अग्री वीडियो में